नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. राई, जिसे हम सरसों भी कहते हैं, जो एक होता है पीला वाला, एक होता है काला वाला। लेकिन आज हम आपको जो काला या लाल जो कलर आप सामने स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसका ही उपाय बताएंगे, याद रखिएगा, क्योंकि इस राई का जो उपाय है वो ज़्यादा प्रभावशाली होता है। वैसे पीला वाला राई का जो उपाय है वो पूजा पाठ के लिए किया जाता है, लेकिन अगर किसी तरह कोई परेशानी है उससे बचने के लिए लाल या काला जिसको कह सकते हैं आप, इस राई का प्रयोग आप कीजिए। ज्योतिष में देखिए, अभी देवगुरु और शनिदेव दोनों ही एक साथ चल रहे हैं और बहुत सारे ग्रहों की बदलती हुई स्थिति के कारण जीवन में तमाम परेशानियां भी आती रहती है, अलग-अलग असर पड़ता है। लेकिन अगर हम आपके घर के जो आपके किचन में राई होता है, अगर इसका छोटा सा प्रयोग आप करें तो इससे न केवल आपकी जीवन की समस्याओं से आपको मुक्ति मिलता है, बल्कि घर में सुख शांति भी आती है। आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग करने को बताएंगे। कई बार क्या होता है, दुर्भाग्य पीछा नहीं छोड़ता। आप लाख प्रयास कर लो, दुर्भाग्य है कि परेशानी पूरे लाइफ में जहर के तरह घोल देता है और आप वहाँ से बाहर नहीं निकल पाते। ऐसे में तंत्र शास्त्र के अनुसार एक छोटा सा प्रयोग करें जिससे आपका भाग्य आपका साथ देने लगे। क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक मिट्टी का घड़ा लें, छोटा बड़ा मायने नहीं रखता। अब इस घड़े में पानी डाल दें, राई के थोड़े से पत्ते, दो चार पत्ते डाल दें। अगर आपके पास राई के पत्ते नहीं हैं तो राई के दाने डाल दें और उसी पानी से हर शनिवार के दिन स्नान करें। याद रखिए, शनिवार के दिन। इससे बुरा समय खत्म हो जाएगा, दरिद्रता भी समाप्त होगी और रोग चोट परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। कई बार क्या होता है, घर के लोगों को किसी की नज़र लग जाती है, आप समझ नहीं पाते क्या हुआ, हंसते खेलते परिवार में आखिर हो क्या गया। तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय करें ताकि आपके जीवन की खुशियों को किसी का नज़र ना लगे। क्या करेंगे, अगर आपके घर परिवार में किसी को किसी की लगती है आपको कि बुरी नज़र लग गया है, तो सबसे पहले एक छोटा सा प्रयोग करें। आप आम की लकड़ी की आग जलाइए। आम की लकड़ी, याद रखिए, आम की ही लकड़ी लीजिएगा। ये उपाय आप किसी भी दिन कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ, शाम के समय कीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब जो राई है इसके सात दाने लें, याद रखिए सात दाने, ज़्यादा नहीं लेना है, सात। अब सात लाल मिर्च, सूखी हुई लाल मिर्च ले लें और छोटे-छोटे नमक की डली सात ले लें। या आप नमक अगर नहीं लेना चाहते हैं तो इसके जगह पर आप चाहें तो अजवाइन ले लें, सात दाने। अब इसको आग में जो व्यक्ति को नज़र लगा है उससे आप सात बार उल्टा वार लें और इसको उस आम के लकड़ी का जो आपने आग जलाया है उसमें जला दें। बुरी नज़र दोष से मुक्ति मिलेगी, दोष खत्म हो जाएगा। कई बार आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, आप परेशान रहते हैं कि बनते बनते आखिर कार्य बिगड़े क्यों, आपको कोई हल नज़र नहीं आता। अब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें, आपके सभी कार्य बनने लगेंगे और कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर हो जाएगी। क्या करेंगे आप, छोटा सा प्रयोग कीजिए। गुरुवार के दिन आप थोड़ा सा राई किसी पास के मंदिर में आप खरीद कर 50 ग्राम 100 ग्राम ले लें और अपने सर से उल्टा तीन बार वार लें, ले जाकर किसी पास के मंदिर में या पीपल के नीचे रख दें। आपके तमाम जो परेशानी है वो समाप्त हो जाएंगे। अभी के इस आधुनिक ज़माने में लोग कर्जों से परेशान हैं। कर्ज हैं कि ख़त्म ही नहीं होते। आप उसके जितने भी उसके होते हैं कर्ज के जो आप सूद देते हैं, इंटरेस्ट, अब ये देते जाइए ना, मूड ख़त्म नहीं होगा। आप सूद में ही पूरे लाइफ आपको निकल जा रहा है और उसमें भी बहुत परेशानी। क्या करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि कर्ज से मुक्ति मिले तो राई का एक छोटा सा टोटका आपकी समस्या का समाधान कर देगा आपके लिए। देखिए, सबसे पहली बात तो शनिवार की रात ही चुनना है। आप दोनों हाथ में थोड़ा थोड़ा राई ले लें, दोनों हाथ में मुट्ठी बांध लें। अब आप जहाँ भी चौराहा है आपके घर के आसपास या कोई भी सुनसान स्थान पे आप खड़े हो जाइए। आपका फेस पूरब दिशा की ओर होगा और दाहिने हाथ की राई को बाएं तरफ फेंके, बाएं हाथ की राई को दाहिनी तरफ फेंक दें। इसके बाद उस चौराहे पर सरसों के तेल का दो मुखी दीपक जला दें। याद रखिए, दो मुखी दीपक कैसे जलाएंगे? जैसे एक दीपक ले लें, उसमें आपको एक ही बाती डालना है और दोनों ही सिरा जला दीजिए बाती का, और फिर बिना पीछे मुड़े घर चले आइए। मुड़कर मत देखिएगा। ऐसा करने से आपको कर्जों से मुक्ति मिल जाएगी। कई बार क्या होता है, लाख प्रयास के बाद भी आपका व्यापार उतना नहीं चलता। आप परेशान रहते हैं कि आपके दुकान में इतने सारे आपने सामान स्टॉक करके रखे हैं, आपने प्रॉफिट भी कम ले लेने का आप प्रयास कर रहे हैं, ग्राहक से अच्छी तरह ट्रीट आते हैं, फिर भी ग्राहक क्यों नहीं आते? होता है ऐसा। अब व्यापार में वृद्धि के लिए या फिर आप चाहते हैं कि आपका दुकान खूब चले, एक छोटा सा प्रयोग कीजिए और ये प्रयोग आप कीजिएगा रविवार के दिन। क्या करेंगे, आपको तीन मिट्टी के बर्तन लेने हैं। आप दीपक आपके घर में नया होगा ना, वही ले लीजिए, सबसे आसान वही रहता है। अब एक दीपक में आप राई ले लें, एक में काला तिल लें और एक दीपक में साबुत धनिया ले लें। अब इसको अपने व्यापार स्थल या दुकान में किसी ऐसे जगह में रख दें, कोने में कहीं भी साइड में रख दें। आप देखिएगा आपका व्यापार में वृद्धि होने लगेगा और ग्राहक भी आने लगेंगे। बहुत छोटा प्रयोग है, आप जरूर कीजिए।
और इसको हर छः महीने के बाद आप चेंज करते रहिएगा। जो पुराना वाला है कहीं मिट्टी में दबा दें या आप चाहें तो आप कहीं मिट्टी में डाल दीजिएगा, उससे पेड़ उगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार क्या होता है कि घर में झगड़े लड़ाई बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा, किसी से किसी को नहीं बनती, लगता है हर कोई एक दूसरे का दुश्मन बना बैठा है। आप चाहते हैं सबके स्वभाव में चेंजिंग आ जाए, आप हो सकता है आप पति पत्नी में झगड़े हों। अब ये जो राई है ना, ये बहुत काम का चीज़ है। घर परिवार में अगर आपको लगे कि किसी का स्वभाव बहुत ज़्यादा परेशानी दे रहा है या चिड़चिड़ा हो गया है, बात बात पर उनको गुस्सा आ रहा है, आप भी हो सकते हैं, आपके घर के लोग भी हो सकते हैं, तब उस व्यक्ति के सर से राई और सात लाल मिर्च ले लें। थोड़ा सा एक हाथ में ले लीजिए आप राई और सात लाल मिर्च बाएं हाथ में। अब उसके सर से लेकर पैर तक सात बार या तीन बार उतार लें उल्टा। अब उसे आप बातचीत मत कीजिएगा, उसको लीजिए और जाकर आग में जला दें। और उस व्यक्ति को कहें जो पीड़ित व्यक्ति है कि उस आग को देखे। कुछ समय के बाद देखिएगा उनके ऊपर जो किसी तरह का तांत्रिक क्रिया होगा या किसी ने कुछ किया होगा तो उससे राहत मिलेगी और वो ठीक हो जाएंगे। बहुत सिंपल है, ज़रूर करें। फिलहाल हम आपसे विदा लेना चाहेंगे, हम फिर मिलेंगे ढेर सारी जानकारियों के साथ। हर हर महादेव, धन्यवाद।